हेड्लाइन्स के प्रायोजक हैं L.I.C. of India जिन्दकी के साथ भी जिन्दकी के पाद भी कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल ने बाइनाच से किया नामनकन दाखिल रोजशो से दिखाई अपनी ताख है मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस के बारा उमीद्वान और भोशे दिवेक तनखार उन्यादव राहुल स्विंग को मिला टिकेट अध्यक्ष गण में नक्सलियों ने किया धात लगातर हम ना देए सकते चाह जमांची दिखाई सल्मान की फिल्म दबंग की शूटिंग में हुआ हंगामा शिर्णिंग पर रहा तक हर धीजिकी ने दीज़े ताफ और शिवरा सिंग कर राहुल गांदी पर बड़ा हमला कहां इंट्रनेशनल शूटे हैं राहुल गांदी नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं अखल न्यूज अब खबरे विस्तार से कौंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने केरल के वाइनाड लोग सभा सीट से नामांकंदा की किया इसके बाद राहुल का भीड भरा रोग सो भी हुआ इस दौरान प्रेंका गांधी भी मौजूद रही राहुल ने अपनी परांपरागत सीट अमेठी के अलावा दूसरी सीट के रूप में वाइनाड को चुना है हाला कि इसको लेकर उन्हें भाजपा और बामदलों की आल कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने गुरुवार को केरल के वाइनाड से परचा भरा इसमें कॉंग्रेस महासचे प्रेंका गांधी वाडरा भी शामिल हुए वाइनाड में 23 अप्रेल को मतदान होगा वाइनाड से एंडिये ने तुशार वेलापल्ली को कि यह सीच सांस्कृतिक और भागोलिक रूप से काफी एहम है दूसरा यह कि केरल करनाचक और तमिलनाडू की सीमाओ को जूती है ऐसे में राहुल का यहां से चुनाव लड़ना एक तरहा से पूरे दक्षड भारत का प्रती में धित्व होगा राहुल वाइनाड ऐसे ही न अगाव रहा है वाइनाड का देश में धार्मिक और सांस्कृतिक रूप से काफी महत्वपून इस्थान है यहां से कॉंग्रेस का सिर्फ राज्यतिक रिष्टा नहीं है बल्कि गांधी परिवार की कई यादे दिन यहां से जुड़ी है उन्निस सो एक्यानवे में पूर् रक्षामंत्री एके एंटिनी के साथ राहूल गांधी खुद वाइनाड गए थे मौजूदा समय में कॉंग्रेस अपने राजनेते एक वजूर थी लड़ाई लड़ रही है ऐसे में राहूल को केरल की मिटी से सियासी फायदे की उमीद नजर आ रही है शायद इसलिए उन राज दरेकम हो सकती रिजर्व बैंक के इस फैसले के बाद अब रैपो रेट 6.25% से 6% मौद्रिक नीती की समिक्षा बैठक के बाद रिजर्व बैंक ने रैपो रेट में 25 पॉइंट की कटोती की घोश्णा की है बता दे की फरवरी में भी रिजर्व बैंक ने रैपो रे प्रतीशत थी वहीं रिवर्स रैपो रेट 6 प्रतीशत पड़ी रिजर्व बैंक रैपो रेट कम करता है तो इसका सीधा असर होम और कार लोन की EMI पर नज़र आएगा रेट कट की घूशना करते ही गवर्णर शक्ती कांत दास ने बताया कि 2019-20 के लिए ग्रोथ का अनुमा सबीजर करते हैं पूराज सिंग्ध ने जूत बोल कर सरकार बना ली कॉंग्रेस अद्यक्ष राहूल गांधी इंटरनेशनल जूते हैं शिवराज सिंग चोहां बीज़े पी का प्रचारकर ने चाधिस गड़ के सुक्मा पहुचे बीज़े पूबॉञज सिवराज सिंग् इंटरनेशनल जूटा करार दिया निभानी रहे और राहुल गांधी पूरी दुनिया में ये धिन्डवरा पीट रहे हैं कि 36 में मदप्रेस में करजा माफ हो गया इस सब्सक्राइब कोई जूट हो नहीं सकता शिवराज सिंग ने 36 गड़ के मुखे मंत्री से कहा भाजपा का कारेकरता कोई गुलाब जामुन नहीं है जिससे खाय जाओगे शिवराज ने कहा कांग्रेस राष्टर दोहों की सीमा तक चली गई है उन्होंने कहा 36 गड़ में आज जो विकास नजर आ रहा है ये डॉक्टर रमन सिंग के कारेकाल की देन है कांग्रेस ने मद्रदेश की बारा लोग सभा सीटों पर अपने उमीदवारों की घोशना कर दी चिनवाडा से मुकमंत्री के पुत्र नकुलनाथ, जबलपुर से अधिवक्ता विवेक तंखा और खंडवा से अरुन यादव को मैदान में उतारा गया लंबी जद्दो जहित के बाद कांग्रेस ने मद्रदेश के लिए बारा उमीदवारों की घोशना कर दी है चिनवाडा से नकुलनाथ, सागर से प्रभु सिंग, खंडवा से अरुन यादव, दमो से प्रताप सिंग दोधी, सतना से राजाराम तरपाथी, सीधी से आजयाय सिंग राहुल, जबलपुर से विवेक तंखा और देवास से पहला टिपणिया का नाम भोशित किया गया है विवा से सिद्धारतनातिवारी, दमो से प्रताप सिंग दोधी, मंडला से कमल मारावी, उज्जन से बावुलाल मालवी, खरगौन से डाक्टर गोविन मुजालदे का नाम सूची में शामिल है उदर कॉंगरेस ने सिंग्वारा विधानसवा सीट से कमलनात को अपना उमीदवार बनाया है इंदौर धार विदीशा, राजगर गुनाश शुपरी, मुरेना भिंड गौदेर सीट पर अभी उमीदवारों की गोशना नहीं की गई है इंदौर के लेकर पार्टी ने अभी तक कोई भी उमीदवार गोशित नहीं किया ऐसे में ये माना जा रहा है कि यहां से कॉंगरेस कोई बड़ा नाम सामने ला सकती है चिनवारा से नकुलनाथ, खंडवार से अरुणजादब, जबुलपुर से देवेट तनका और देवास से पहला ट्रिफणिया का नाम पहले से ही कंफर्म माना जा रहा था लोग सबह चुनाओ के ठीक पहले नक्सलियों ने बड़ा हमला किया है इस हमले में B.S.F. के चार जवान शहीद हो गए है पंखाजूर के जंगल में B.S.F. जवान रुटीन ऑपरेशन पर निकले थे इस समय नक्सलियों ने घात लगा कर यह हमला कर देए यह हमला कांकेर के पंखजूर से 35 क्लोमीटर दूर महला जंगल में किया गया रुटीन ऑपरेशन पर निकले B.S.F. के जवानों पर नक्सलियों ने घात लगा कर हमला किया जिसके बाद दोनों तरफ से गोली बारी होई अचानव को यह हमले में चार B.S.F. के जवान शहीद हो गए वहीं कुछ जवानों के घायल होने की भी खबर है दरसल कांकेर लोगसबांग के दूसरे चरण में मद्दान किया जाना है पिछले दिनों सुरक्षा को लेकर अफसरों ने रिव्यू भी किया था इसी बीच इस हमले ने एक बार फिर सुरक्षा बलों के कान खड़े कर दिये हैं इदर इलागे में पुलिस पार्टी सर्चिंग ऑपरेशन चला रही है इस हमले के बाद पुलिस ने भी जवावी फारिंग की लेकिन जवानों को भारी परता देख नकसली मौके से फरार हो गए शेडों में के एसाई बाद तीन जवान है डियाई जी नकसल ऑपरेशन पी सुन्दर राजा ने घटना की कुष्टी की है उन्होंने बताया के कांकेर के थाना परतापुर शेतरंक करगत बीस एफ केमप माला से बीस एफ के 114 पाटारियन के एक कमपनी सर्चिंग अभ्यान के लिए निकली थी लगबग 12 बिजे पुलिस पाटियों नकसल वादियों के बीच मुड़बड हुई गायलों को बीस एफ केमप माला लाया गया है बगब ब्रेका है ब्रेक के बाए जल्द हाजिर होंगे आप देखे रहे हैं दाखलियों आप देख रहे हैं दाखलियों आइसक्रीम काईगी यह है डबल आनंद पहला आनंद पॉलसी टर्म के अंद पर मेचॉरटी क्लेम का पूरा भुकतान और दूसरा आपके अपनों के लिए लाइफ कवर की पूरी रकम बिना किसी प्रीमियम के L.I.C. न्यू जीवन आनंद आनंद ही आनंद L.I.C. के न्यू एंडॉर्मेंट प्लान में पाईए बचत के साथ सुराक्षा भी घर अपने खुश्या ले आओ आप देख रहे हैं तखल न्यूज ब्रेक के बाद आपका स्वागत है दबंख्री की शूटिंग में विवाद हो गया है शूटिंग के दौरान एक शिवलिंग को तख़त से दबा दिया गया इसके विरोध पर सल्मान खान ने कहा मैं स्वैम बड़ा शिवहत है आप यदि शूटिंग नहीं करने देना चाहते हैं तो पुरन पैक अप कर यूपी चला जाओंगा उन्होंने कहा कि आपको पता है मुख्मंत्री कमलनाथ सर के कहने पर हम यहाँ हैं उन्होंने कहा था कि आपका इंदौर और महिश्वर से नाता है इनके नाम को आगे बढ़ाईए यहां शूटिंग ही तो ऐसा लगता है कि विवास सल्मान खान का पीशा चोड़ने का नाम नहीं लेते हैं कुछ फोटो और वीडियो से जोड़ी खबरों को लेका सल्मान इतने आहत हुए कि मीडिया कर्मियों के बीच पहुँच गए वहीं अभी नित्री सोमनाक्षी सिना फिल्म की शूटिंग के कर ब्रामक जान का रिदी जा रही है उन्होंने उस वीडियो का जिकर किया जिसमें बताया गया कि नर्मदा घाट पर बने शिवलिंग पर टकत रखा गया इस पर लोग खड़े हैं और शूटिंग चल रही है एक फोटो में शिवलिंग के पास बेक्ती पैर फैला कर बैठा हुआ है सल्मान ने इस पर सफाई देती हुए कहा कि उन्होंने कुछ शिवलिंग का सम्मान करते हुए ऊपर बॉक्स रखवाया कुछ लोगों ने उसका दुर्पयों किया तो तक कल हटबा भी दिया गया सल्मान ने मीडिया से अग्रा किया कि मेक अप के दोरान उनका उकसान नहीं होगा बलकि यहां शिवलिंग होने से इस्थानी के साथ इंडर बोपाल के कलाकारों को मौका मिल रहा है रोजगार मिल रहा है वो और चिन जाएगा इससे परज़टन को भी बढ़ावा मिल रहा है सल्मान ने कहा कि कमलनाफ सर के कहने पर यहां स्यूटिंग कर सल्मान पर यिए ईयड़ीट अहिलेशर् मंदिव पनसर्थ घृत पर फिरुबाया गया बीज़पी विधहयक रामिश्यर्म शूर्मा ने कमलनाथ heureं को चेतावनी देते हुए कहा कि हिज़िन हिंदू जा गया एकमनाथ और सल्मान खान के मुशिबत हो जाएगी विधायक शर्मा ने सल्मान खान के खिलाफ आपकाई और दर्ज कराने की मांगती है सल्मान की फिल्म दवंग 3 की शूटिंग माईश्वर में चल रही है जहां शूटिंग के दौरान शिवलिंग के अफ्मान कियो जाने का मामला सामने आया बीजेपी प्रवक्ता और विधायक रामिश्य शर्मा ने मुकमंद्री कमलनात और अभिनेता सल्मान खान को साफ साफ चितावनी दी है कि हिंडूों की धार्मिक भावनाओं को ठेस ना पहुंचाया जाए मैश्वर में अभिनेता सल्मान खान के शिवलिंग के उपर तखत रखकर शूटिंग करन आप हमारा आप और कितना आप मांग्कर खोर घी यहँ हिंदू समाज का क्या भगवान संकर की पिंदी पर तकश्कर रखकर सल्मान और चत्री लगाएंगे और कमलनात सयरो Verf सेरी प्रात्ना हैं कि दौनों सर मप्रदेश की जनता से माःफी मागे और सम्मंदित वेक्टियों के खिलाब सक्ते सक्त कारुवाई की जाए अन्ता हिंदू आंदोलन के लिए विवश होगा रामिश्य शर्मा ने कहा कॉंग्रेस सरकार क्या शिवलिंग की पिंडी पर सल्मान को नचाएगी सल्मान ने क्या कभी किसी मजार पर ऐसे तक्त लगा का शूटिंग की है उन्होंने कहा कि चेताव ही देता हूँ जिस दिन हिंदू जाग गया सरकार और सल्मान के लिए मुसीबत खड़ी हो जाएगी कॉंग्रेस के घोषना पत्र में जहां देश द्रो की धारा खत्म करने की बात कही गई है वहीं बीजेपी ने इसे आड़े हाथ लिया है बीजेपी ने कॉंग्रेस पर आरोप लगाया है कि कॉंग्रेस देश द्रोहियों आतंगवादियों के साथ है वहीं कॉंग्रेस का इस पर कहना है कि बीजेपी ने 24 एधारा का हमेशा दुरूपयों किया है इसलिए इस धारा को हटाने की बाद घोशना पत्र में कही गई है कॉंग्रेस के घोशना पत्र जारी होने के साथ ही सियासत शुरू हो गई है देश दुरो की धारा हट्टाने को लेकर कॉंग्रेस घिरती नजर आ रही है बीजेपी ने आरोप लगाया है कि कॉंग्रेस देश दुरोईयों, अलगाववादियों और आतंगवादियों का साथ देती है बीजेपी ने कहा कि कॉंग्रेस का गोशना पत्र आतंगवादियों और अलगावदियों की सलह से बनाया गया है बीजेपी ने कहा कि जो देश के खिलाफ खड़ा होगा उसको देश द्रोही माना जाएगा और उसके खिलाफ कारवाही होनी चाहिए बीजेपी की प्रवक्ता राजों मालवी ने कहा कि कॉंग्रेस ने देश दुरों की धारा खत्म करने की बात कर सेल्फ गोल कर लिया है उन्होंने कहा कि देश तोड़ने वालों के बात करने वालों को सजा मिलना गलत बात नहीं है देखिए बहुत इसपश्ट हो चुका है कल के गोशना पत्र में है यह हम कह सकते हैं कि कॉंग्रेस ने सेल्फ गुल कर लिया आज यह तै हो गया कि पाकिस्तान आतंकवाद अलगाववाद और गदार इन तीनों की साथी कॉंग्रेस और इन तीनों की विरोधी एंडिये और भ देखिए देश की जनता ने कल घोशना पत्र आते ही यह तै कर लिया कि वो पाकिस्तान के साथ नहीं है वो आतंकवादियों के साथ नहीं है वो अलगाववादियों के साथ नहीं है वो देश के गदारों के साथ नहीं है चौबीस एका कोई दुरुपयोग नहीं किया जा र जोंगरेकर देश के तुखड़े होने की बात करेगा क्या वो राश्ट द्रोही नहीं है और अगर है तो सिर्फ आप उनके साथ गलबया कर रहे हैं कोई सैनिक मरता है तवाप नहीं जाते कोई और घटना हो जाती है तवाप नहीं जाते वहीं दूसरी ओर कॉंग्रेस का कहना है की बीजे पी ने धारा 24a का 2 रुपयों किया है कॉंग्रेस मीजिया प्रभारी शोभा ओजा ने बीजेपी पर आरोप लगाते हुए कहा है कि बीजेपी ने मासूम लोगों पर केस दायर किये हैं शोभा ओजा ने जे एन्यू का उधारण देते हुए कहा कि देश द्रोग की आड में किसी को प्रताड़ित नहीं किया जाना चाहिए देखें एक धारा उसमें से हटाई गई है जिसका दो रुप्यों भारती जनता पार्टी कर रही थी और उनकी सरकार कर रही थी मासूम लोग जो उन पर देश द्रोग के केसिस लाद दिये जाते थे जो इनकी वीजेपी की विचारधारा या आरेसेस की विचारधारा के खिलाब खड़ा होता था उसको दोईश द्रोग कर दिया जाता था और प्रताड़ी किया जाता था हमने देखा किस तरह से मासूम जेन्यू की बच्चे हूँ चाहे तमाम हिंदुस्तान के दूसरे नागरी को उन पर किस तरह से इसका दुर्योपिक करते हुए देश द्रोग का मुकदमा लगाया था जो की एक संकिर्ण मानसिक्ता और आरेसेस की जो तोडने वाली मानसिक्ता के चलते होता था तो साफ तरुपे कॉंग्रेस ने कहा है कि किसी के साथ भी अन्याय नहीं होगा किसी को प्रताड़े नहीं किया जाएगा जबलपुर के सिहोरा बाइपास पर एक ट्रक और ब्यम डब्लू कार की भीशन टकर हो गई इस हाथसे में कार सवार तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और तीन लोग गायर हो गई बताय जा रहा है ये सभी एक ही परिवार के हैं और यूपी में एक शादी समारों में शामिल होकर छिनवाडा की जुन्नार देव अपने घर जा रहे थे इनकी BMW कार बहुत तेज रफ्तार में थी और ट्रक के अगले हिस्से से टकराते हुए पीशे से निकल कर 20 फिट उपर उचली और सड़क किनारे गड़े में जा गिरी हासे में कौसर अली, शकीरा बानो और आहिर अली की मौके पर ही मौत हो गई तीन अनलोग घायल हैं, घायलों को जबलपुर के मेट्रो अस्पताल में भड़ती करवाया गया है दो घायलों की हालत ना जुक्मनी हुई है, ये सभी उत्तर प्रदेश के फतेपुर में हुए एक शादी समारों से लौट रहे थे राष्टे से गुजर रहे लोगों ने घटना की सुष्टा पुलिस को दी, मौके पुलिस के पहुंशने के बाद शेवों को कार से बाहर निकाल कर पोस्मार्टम के लिए अस्पताल बेजा गया वक्त ब्रेक का है, ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे, आप देखते रहे दाफार्टम आप देख रहे हैं तखल्यू जीवन भी मादवारा बचत क्यों करें? ये बचत के साथ जोकिम भी कवर करता है ये कंपलसरी और सिस्टमाटिक सेविंग्स के साथ बचत प्रदान करता है ये कर्ज वगेरा के रूप में लिक्विडिटी देता है इन्हे कोलाटरल सेक्योरीटी के रूप में भी स्वीकार किया जाता है लागुन ये मनुसार, टैक्स कंसेशन भी मिलता है और पात्रता के आधार पर पाएं, बोनस के रूप में लाब भविश्य में अगर कोई जरूरत पड़ जाए तो आप पर है हमारी सुरक्षा की चाया L.I.C. हर पल आपके साथ आइस्क्रीम काईगी ये है डबल आनंद पहला आनंद पॉलसी टर्म के अंद पर मेचॉरटी क्लेम का पूरा भुकतान और दूसरा आपके अपनों के लिए लाइफ कवर की पूरी रकम बिना किसी प्रीमियम के L.I.C. निउ जीवन आनंद आनंद ही आनंद आप देख रहे है डखल लिओ प्रिक के बाद आपका स्वागत है कॉंग्रेस अपने घोशना पत्र को चिनाव में जीत का मंत्र मान रही है जहां एक तरफ कॉंग्रेस ने अपने घोशना पत्र को जनावास घोशना पत्र का नाम दिया है वन्हीं दूसरी करफ भाजपा ने कॉंग्रेस के घोषना पत्र को पाकिस्तान के समर्थन में और आतंगवादियों को बढ़ावा देने वाला कहा बीजेपी के पूर्व मंत्री केदार कश्यप ने कॉंग्रेस पर हमला बोलते हुए कहा कि भाजपा कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों का फुल जोर विरोध करती है कॉंग्रेस का घोषना पत्र अलगावाद वा आतंगवाद को बढ़ाने वाला है कॉंग्रेस देश की एकता और अखंडता को चोट पहुचाना चाहती है कॉंग्रेस के इस घोषना पत्र से आतंकियों की बजह से जो परिवार बिछड़ चुके हैं उन्हें कैसा लग रहा होगा कॉंग्रेस सैनिकों काम मनुबल तोड रही है और आतंकियों का मनुबल बढ़ा रही है कॉंग्रेस देश को तोड़ने का प्रयास कर रही है किदार कश्यप यहीं नहीं रुके आगे और पीखे प्रहार करते हुए कहा है कि यह देश के लिए दुरुभागी की बात है कि कॉंग्रेस सत्ता के लालच में देश को बेचने का काम कर रही है कॉंग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं है जब कॉंग्रेस सत्ता में थी तब महिला आरक्षन का बिल पास क्यों नहीं किया आज वो महिला आरक्षन की बात कर रहे हैं गरीबों को 72,000 देने के मामने में भी कॉंग्रेस लेताओं के अलग अलग बयान आ रही है जो समध से परे हैं इस योजना से देश की आर्थिक इस्त बात को साथियों को पुलिस ने गरफतार किया है इस गैंग की लड़की ग्रामीर इलाकों में विधी विधान से शादी करती और फिर दूबे को चक्मा दे कर रफू चक्कर हो जाती चतरपूर की किशनगड ठाना पुलिस ने शादी के बाद छासा दे कर जेवरात लेकर भागने वाली लुटेरी दुलहन उसके भाई सहित पीन अन्यें लोगों को गरफतार करने में काम्यावी तुक्त क पुलिस को एक व्यापारी ने शिकायक की थी कि उसके साथ सपना किवारी ने विधी विधान से शादी की और फिर दो दिन बाद सपना किवारी अपने साथियों के साथ जेवरात लेकर पराब हो गई पुलिस ने जब इस मामले की तहकिकात की तो सागर से इस लिटेरी दुलहन सहित उसके एगभाइस और तीन साथियों को गरफतार कर लिया गया और उनके पास शादी में इस्तमाल सोने चादी के जेवरात सहित नग़ी राशी भी प्राफ की गई आप पुलिस ने से पुष्टाच में लगी है कि इस लिटेरी दुलहन में तो और कितने दुलहों को ठगा होगा पिछले 23 तारीकों 23-3 निस को ग्राम के सनगर के फर्यादी अकर्थाने में बताया कि चार तारीक तो नेरी सादी रूती आप लाम सपना के वाई से तो सादी के दो जिन बादी पूरे जेवरात लेके और अपने सायोगी साथ भाग गई अपराद के दो राज सबराएं ने उसका वाई गोली तिवारी उनके अन्गती शात्यों को धितार किया गिए और उनके कब्जे से अ सबूत के अभाव में सदा काट रही महिला नसरी को निमलका और उसके पती चंदर शेखा रेटी को राजधानी राइको में पांच जुलाई 2007 को जरक्तार किया गया निमलका के खिलाव कोर्ट में पुलिस ने कोई साक्ष्ट पेश नहीं किया जिसके आधार पर कोर्ट ने रहा करने का आदेश जारी कर दिया निमलका पर बस्तर सहित प्रदेश के 257 मामले दर्श थे वर्ष 2007 में निर्मलक्का और उसके पती चंदर शेखा रेटी को राजधानी राइपुल में 5 जुलाई 2007 को गरफतार किया गया था निर्मलक्का के खिलाफ वर्ष 2007, 2008, 2014, 2015 में भी नए-नए मामले दर्श किये जाते रहे मगर एक भी सबूत कोट में पुलिस नहीं पेश कर पाई लहाजा दंतेवाडा के फास्टे कोट ने सबूत ना होने के एवज में 2 अप्रेल को रिहाई के आदेश जारी कर दिये वर्ष 2007 में निर्मलक्का पर जन सुल्रक्षा कानून के तहट भी मामला दर्श किया गया था चातरपूर में अवयद उठ्खनन रुखने का नाम नहीं ले रहा प्रशाशन ने एक बर फिर रेत माफिया के खिलाफ चापा मार कारवाही की और रेत उठ्खनन की मशीनों और ट्रक को जग दिया यहां से ये रेत निकाल कर उपतर प्रदेश भेज रहे था गोरिया इलाके में अवयद रेत उठ्खनन के खिलाफ प्रशाशन ने बड़ी कारवाही करते हुए 8 NLT, 2 JCB मशीन और 6 रेत से भरे ट्रक चप्त करने में सफलता हसिल की है राजस्व पुलिस और खनिज विवाग की ये सईंफ्त कारवाही गोरिया थाना इलाके के रामपुर घाट और बारबंद में की गई रेत माफिया यहां से अवयद रेत का परिवान उत्तर प्रदेश तक ट्रक के द्वारा करते हैं इसमें ऐसा है कि कई दो उससे सुस्या अपरापतोरीन के कुछ बबेद रृत्तं कर रहे हैं या वे तुछ लोड रहे हैं ुशमे वी ऐलेंटी को प्युप करकर रूब करते हैं प्रशाशन अवैद रेत उत्खनन कुलने कर शुर्खियों में रहता है। लेकिन यह रेत काला कारुबार राजनेतिक पार्टियों के संद्रक्षन में चलता है। आप देख रहे हैं तखल्यों। आइस्क्रीम काईगी? बिना किसी प्रीमियम के, LIC न्यू जीवन आनंद, आनंद ही आनंद। लाइफ है प्यारी सी, जी लो हसी खुशी, प्लानिंग करो अब लाइफ की, सेविंग्स करो, इंशोरेंस पाओ। आप देख रहे हैं तखल्यों। ब्रिक के बाद आपका स्वागत है, अपराधियों की अब खेर नहीं है। लोग सभाचनाव शांती पूरवक हो, इसके लिए पुलिस ने अब आदतन और फरार अपराधियों को सलाखों के पीछे पहुचाना शुरू कर दिया है। ऐसे ही लूट के मामले में फरार दो आरोपियों को पुलिस में गरफ़तार किया है। पास हजार के नाम खोशित किये गए थे। आरोपियों के तलाशी में दोनों के पास से एक एक लोहे की धारदार छुरी बरामद हुई। यह दोनों ही ठाना कुदवाली सिवोर के निगरानी बंद बदमाश है। एडिशनल एसपी समीर यादव ने बताया कि आरोपियों ने हाल ही में रात्री में लूट की घटना को इंचाम दिया था। घटना वाले दिन से ही ये दोनों भी आरोपियों फराठ चल रहे थे। दूसरा आरोपियों बदमाश है जिसके गुरूद लूट हत्या के अप्रियास जैसे कुल 43 अपराद दर्च है। पिछले नौ तारीक को मार्च के मेहने इसी मेहने में शादाब नाम के वेक्ति के साथ इन दोनों आरोपियों ने लूट की घटना की थी। यह दोनों पुत्वाली थाना की निगरानी बदमाश है और लगातर अपरादों में इसमें जो तब्रेज है उसके 43 अपराद है और यह जूश्रा जो आरोपिय है इसके 17 अपराद है हमारे टीम बना करके इनके लगातर तलाश की जा रहे थी अभी इनको कल पकड़ा गया जबलपुर के टाउन हॉल इस्थित गांदी भवन लाइबरेरी को अचानक बंद किये जाने से इसके मेंबर छात्रों में आक्रोश बढ़ा गया है एन परिक्षा के समय लाइबरेरी के रिनोवेशन का काम शुरू कर दिया गया है जिसे छात्रों के प्रवेश पर जोगी परिक्षाओं के तैयारी कर रहे ही चात्रों का कहना है कि उन्हें कुछ समय पूर वह इसकी जानकारी दी गई थी जिसके बाद एक ग्यापन के माध्यम से चात्रों ने पढ़ाई के लिए व्यकल्पिक व्यवस्था की मांगी थी लेकिन बिना किसी व्यकल्पिक व् टयार की है प्रोवाइट की जाए पर तले नमने बैकल्पि बाद धासने नहीं दी जिसके 300 छाल ठाक लाइन लाईब्री नहीं है जिसके अनिंकी अध्धनगतों बाद हा रहे है और उन्हेंने बिना नोटिस दिये और उन्हें बंद का परच्छा लगा डिया बहार पर जि इन में से कई छात्र दूर दराज के ग्रामीर छेत्रों से आते हैं जिनके लिए पढ़ने और रुकने का एक मात्र यही इस्थान है बारहाल इस संबंद में जब लाइबरेरी प्रवंधन से बात की गई तो उन्होंने नगर निगम कमिश्णर के आदेश का हवाला देकर मीड परिजनों का कहना है कि छतरपूर के राजनकर ठाना च्छेत्र की पुलिस की प्रताड़ना से यूवक परिशान था ब्रतक अरजुन पाल के पिता को पुलिस किसी मामले में ग्राफ्तार करने के लिए उसके घर गई थी लेकिन वह जब नहीं मिला तो उसके बेटे को पुल जिस पर अरजुन इन रुप्यों के इंतिजाम में लग गया लेकिन जब रुप्यों का इंतिजाम नहीं हुआ तो उसले फांसी लगा कर आख मत्या कर ली घटना के बाद परिजनों ने पुलिस के खिलाफ हंगामा किया और दोनों पुलिस कर्मियों के खिलाफ मामला को भी एहां पर मार उपाल सुमौ Paul और कोई पाल निकड़ा उसको पहल पंठेंने पखर लेगाए लड़कां भी मारु सब लोगं हमारो लेकर खीकिन के नावालक हमाई ले लेगए उसको भी मारा होते तो मुले यह इसको बतल कर दें हम मार रहेंगी यह एंसा करेंगी और पास इसने फोन की एक लड़का ने तो भाई याप पास तीसजार रोपे उठाल काउंचन नहीं तो पाप भाना भूमार पड़र रहे वेल्टेंगी मार रहे जी थाना राजनेगर छेत्र में एक मुकदमे में एक आरोपी को गुरुपतार किया गया था उसके पुत्र ने फा जिला सत्र नियाले के युवा अधिवक्ताओं को मैं भी चौकिदार मुहीम में शामिल किया है उमीद है कि इस मुवीम के चलते नरेंद मोदी के पक्ष में ज्यादा से ज्यादा नोग मतदान करेंगे वह कि चौकिदार हूं और पिछले पांश वर्ष की उपलब्दीयां जो मानी नरेंद मोदी जी की सरकार की रही है उन उपलब्दियों को हमने युवा दिवक्ताओं के मद्ध कुनक से विचार विमर्च किया है और उसी के चलते हमने आवान किया है कि युवा दिवक्ताओी समाज में निकल करके मोदी जी के पक्ष में अधिक सदिक मत्तान हो 29 अपरेल जबलपूर लोकसवा में जबलपूर पुलिस ने एक नावालिक सहिद 2 चورो को गिरफ्तार किया है पुलिस ने आरोपियों के पास से 10 ऐसी वरामत किये हैं आरोपियों ने लाकों के एसी मदन महल इस्फज शोरूम से एक एक रिक चोरी कर लिए मदन महल थाना पुलिस ने ऐसे चोरों को पकड़ा है जो एक एसी शोरूम मालिक ने दो फरवरी से नो फरवरी के बीच अपना गोदान चेक किया तो पाया कि साथ इंडोर और तीन आउट डोर एसी चोरी हो गए है जिसकी शिकाष शोरूम संचालक में मदन महल थाने में की पुलिस ने जब इस चोरी को लेकर जाच की तो एक नावालेक लड़के और राजा पचेल को हिरासत में लेकर पुश्टाच की आरोपियों ने गोडाम के पीछे वले दर्वाजे से ईसी चोरी करنا कबोल गया और बताया कि 9 मार्च को दोनों ने गोडाम के पीछे दिवार पर चड़कर पहले गोडाम का दर्वाजा खुला और फिर एसी चुरा कर P.N.T. के कंडम कोडर में छिपा दिया चोरी करने के बाद आरोपियों ने कम कीमत में चुराए गए AC को बेचना शुरू कर दिया इसी बीच मदन महल थाना पुलिस को मुक्विर से सूचना मिली कि राजा पटेल नए AC को बहुत ही कम कीमत में बेच रहा है मौके पर पहुँचकर पुलिस ने राजा पटेल को हिरासत में लेकर पुश्टाश की तो उसने अपने एक अन्य नावालिक साथी के साथ AC चुराना कबूल कर लिया पुलिस ने सभी AC को जब्द कर आगे की कारवाहे शुरू कर दिया अब आपके साथ हैं जरजर भुपाली जो आपको सुनाएंगे भैरेंट समाचार में आपको वेलकम कर दिया हूं मैं हूं जर जर भुपाली तो आज तो चल दिया उन्ताली सजार के पार पहुंचके रिकोर्ड अरे खाले बाई जरा खुल फी खिलाओ और मैं बता रहे हूं यह नहीं पड़े हुए थी और वो कह रहे थी हमने इतना इंवेस्टमेंट किया जिंदकी वर और उसका सेंसेट हमारा जीरो हो गया टिकेट कड़के कई लोग दुखी भी है यहां और आज जो खोश है सेंसेट पड़ने से और यह एक अमरीका दे वी बताता है तो दूसरी बात बदा रहे हूं और अधिने फिए यह चाहिंति जौपिंग करें नजीए सब्सक्राइब निष्पर नजी ने रहती प्रॉट स्बएस खाँए जयुक करें का गया है जमू कश्मीर में बजदे आजा मौला को पर दो आंग होना चाहिए मैं प इनको पाकिस्तान में छोड़ा हो बता रहे हैं जल्दी से 370 अधिया हो वहां सब लोग जाए हैं इनका दिमाग है नॉर्मल हो बता रहे हैं यह थी देश विरोधी बाते करते रहे हैं इस बादेश नीजर लेंड में यह थी मज़िदा खबर गायों के लिए टॉइलेट बना जाए हैं तो मैं बता रहे हूं हमारा जेश नीजर लेंड के आगे हैं आरे देश नों सब्सक्राइब लंब लंबी यह जाए हैं प्रकाजी का आवे जाए लालू का जो बेटें हैं प इनकी शाजी बादी के लिए अरा जो पार्यरिय को पूर्टे ना ने नहीं विता हैं रहे हैं तो इसली में अप दिए प्ड करेशन के लिए यह और हैं पॉट्व लंडी चुराओ लंडी में लेक्ट अ रहे हैं रहेँ हूँ जंग गायों परूल में लिए लिए बढ़ेक एक नेता के घर थे दस पिस्टल और अज बोले निकले बटाओ मैं बता रहे हूं यह पहले जब मीनिममम वाली देखेज़ाने वह इक वह रहती थी राई नीट में आने किनी और वोई पोड थे पिस्टल वह देखेज लिए यह चल लिया है आप देख रहे हैं डखल लियूज